नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज चौंतीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये विदेश में है, आगे के विषय में जानना चाहते हैं, कुछ जॉब फ्लक्चुएशंस या मेजर चेंज के विषय में जानना चाहते हैं जो कि पॉजिटिव सेंस में हो, और लाइफ लाइन पर कुछ टूटी हुई अवस्था है उसके विषय में भी जानना है, और दूसरी और भी बहुत प्रकार की चीज़ें हथेली पर अवस्थित है, उन सारे विषयों पर इनको जानना है। तो मूल रूप से पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी का पूरा परिचय कराना है इनको कि हथेली पर क्या पॉजिटिव है और क्या नेगेटिव है, क्या अच्छी चीज़ें हैं, क्या बुरी चीज़ें हैं। तो आप निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही प्रश्नों पर विचार करेंगे। और मूल रूप से शादी के ज़िंदगी के विषय में भी जानना है, वैवाहिक ज़िंदगी कब से शुरू होगी, कैसी रहेगी, उस विषय पर भी इनको जानना था। तो आप निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम विचार करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से समझाने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि कुछ कंसेप्ट की बातें हम इस वीडियो के माध्यम से करने वाले हैं जो कि प्रायः लोगों के डाउट्स होते हैं। बहुत लोग कहते हैं कि मेरे हाथ पर रेखा तो है लेकिन मुझे फल क्यों नहीं मिल रहा है, इसकी क्या मेजर वजह है, मुझे ज़िंदगी पर फल क्यों नहीं मिल रहा है। कुछ बोलते हैं मेरे हाथ पर मनी ट्रायंगल है, मेरे हाथ पर भाग्य रेखा है, मेरे हाथ पर सूर्य रेखा है, फिर भी मुझे बेनिफिट नहीं है। तो डेफिनेटली ये चीज़ हो सकता है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, आज मुझे इस हाथ पर वो चीज़ दिख भी गया, तभी मैं इसको थोड़ा विस्तारपूर्वक समझा दूंगा कि रेखा होना बहुत बड़ी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है कि रेखा में स्ट्रेंथ होना। मतलब कोई भी रेखा होना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन जब तक उसमें ताकत नहीं होगी तब तक उसके फल के लिए हम चर्चा नहीं कर पाएंगे, तब तक उसके फल को हम डिफाइन नहीं कर पाएंगे। तो फल को डिफाइन करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि उस रेखा में भी स्ट्रेंथ होना, और स्ट्रेंथ कभी भी होता है रेखा में तो वो रेखा पतली होती है, सुई की तरह पतली रेखा और विजिबल रेखा हमेशा ही ज़्यादा फलदायी होती है। मतलब जितनी पतली रेखा हो, विजिबल हो, उतनी ही ज़्यादा फलदायी होती है और उतनी ही ज़्यादा उसको हम एक्यूरेट मानते हैं। मोटी रेखा कभी फलित नहीं होती। हो सकता है कि आपकी भाग्य रेखा बड़ी मोटी हो, दिखता तो होगा बड़ा अच्छा आपके हाथ पर भाग्य रेखा, लेकिन जब उसकी फल की बात करने लगोगे आप तो वो फल समझ में नहीं आएगा आपको। हो सकता है आपकी सूर्य रेखा बड़ी मोटी हो, तो वही बात है, दिखती बहुत अच्छी होगी, लेकिन जब उसके फल की बात करो तो वो फिर समझ में नहीं आएगा। और अगर फल आएगा भी तो वो फल उतना अच्छा नहीं मिलेगा जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं।
देखो ऐसा कुछ नहीं है, मोटी पतली जो भी रेखा होती है ना, फल तो दोनों ही देती है, एक बहुत कम देता है और एक बहुत ज़्यादा देता है। तो इसलिए कहा जाता है कि मोटी रेखा फलदायी नहीं होती, लेकिन अगर हम प्रॉपर पामिस्ट्री की बात करें तो वो फल डेफिनेटली देता है। कोई भी भाग्य रेखा हो ना, चाहे मोटी हो अथवा पतली हो, वो फल देता है। लेकिन एक भाग्य रेखा आपको दस रुपया दे रहा है और एक भाग्य रेखा आपको दस करोड़ दे रहा है, कितना डिफरेंस है। तो बस उसी डिफरेंस की हम बात कर रहे हैं। तो इस हाथ पर ना मुझे रेखाओं की अवस्था दिखी, लेकिन रेखाएँ बड़ी पतली दिखी। तो मैंने कहा फ़ोन पर भी, और अभी भी मैं आपसे कह रहा हूँ कि पतली रेखाएँ सर्वदा अच्छा फलदायी होता है, और ये बड़ा स्पष्ट है। बहुत सा हाथ मैंने देखा है, उसके अनुभव के आधार पर भी ये चीज़ें कही जा रही हैं। बहुत बहुत ज़्यादा हाथ देखा है, इवन यूट्यूब पर तो बहुत वीडियोज़ है, उसके अलावा भी बहुत लोग घर पर भी आते हैं, तो वो चीज़ तो है, वो तो मैंने देखा है। तो मैंने जब भी पतली रेखा देखी है ना, तो मुझे उसके अच्छे फल समझ में आए हैं जातक की ज़िंदगी पर। और वो व्यक्ति कहीं ना कहीं धन से भी सेटिस्फाइड रहता है, मान सम्मान से भी सेटिस्फाइड रहता है, मतलब जीवन पर प्रॉब्लम्स नहीं होती। अभी मैं दिखाता हूँ कि कैसे आप समझो कि पतली है या मोटी है। देखो पतला और मोटा का कोई मेजरमेंट तो है नहीं, तो मैं मेजर करके तो आपको दिखा नहीं सकता। जैसे जैसे हाथ आता रहता है वैसे वैसे मैं बताता रहता हूँ। हो सकता है उससे भी पतली हो जाए, या हो सकता है उससे भी मोटी हो जाए जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो बस देखना इस हाथ पर क्या हुआ ना, देखो इस हाथ पर एक भाग्य रेखा तो दिखी मुझे एकदम पतली सी, एकदम पतली सी भाग्य रेखा मुझे दिखी, बहुत बढ़िया। और आगे भी भाग्य रेखा इनकी बन रही है, ये भी चल रही है देखो यहाँ से, फिर थोड़ा समझना, यहाँ से भाग्य रेखा यहाँ तक गई और आगे भी भाग्य रेखा देखो ऐसे गई, यहाँ से गई, यहाँ से गई, यहाँ से गई। तो कितनी पतली है, एकदम सुई की तरह पतली और धारदार रेखा है। कहते हैं ना कि वो बड़ा धारदार है, वो वो जो छुरी है ना, वो जो चाकू है वो बड़ा धारदार है, तो वही धारदार रेखा है, मतलब एकदम से विजिबल है। तो डेफिनेटली ये ज़्यादा फलदायी होगी और इसके रिगार्डिंग आपके ज़िंदगी पर ज़्यादा फल आएंगे। तो पहली पॉजिटिविटी तो इस रेखा को ऐसे समझना है। यहाँ पर से ये मुझे प्रगति के ही योग लग रहे हैं और ये योग मुझे ठीक से दिख रहा है, यहाँ से रुक रहा है, यहाँ पर आके दिख रहा है, रुक रहा है, आगे भी भाग्य रेखा आपकी बनी है। हालांकि पॉजिटिविटी में देखो तो ये सब पॉजिटिविटी आपके हथेली पर अवस्थित है, इसको मैं समझाऊंगा। आगे भी आपकी पॉजिटिविटी प्रोग्रेस लाइन को लेकर अवस्थित तो है। और अगर बुद्ध रेखा की बात कर लो तो एक अच्छी बुद्ध रेखा आपके हथेली पर बन रही है, जो कि बढ़िया बढ़िया एक मनी ट्रायंगल और उससे भी बढ़िया एकदम डिफाइन किया हुआ ग्रेट ट्रायंगल आपके हथेली पर है। मतलब पैसे तो आते हैं, डेफिनेटली ज़िंदगी पर आते हैं। जब आप पैसे सोचोगे ना तो ज़्यादा अमाउंट में कमा पाओगे। और यहाँ से भी देखो ये तो प्रगति के योग बन गए, ये वाली एक और बुद्ध रेखा यहाँ से देखो प्रगति के योग मान लो, ये भी कुछ ब्रांचेस है तो बुद्ध रेखा आपके हथेली पर अवस्थित है।
इसके उपरांत एक बढ़िया से दिखने वाली सूर्य रेखा एक देखो बहुत मस्त, और यहाँ से भी ये तो बड़े गुणी व्यक्ति हैं आप, टैलेंटेड व्यक्ति हैं, कुछ भी चीज़ का आ, मतलब गुण बड़ा अच्छा होता है आप में। एक से ज़्यादा आपकी सूर्य रेखा, एक से ज़्यादा बड़ी बढ़िया अवस्था में है, ये तो बड़ा मज़ा आया देख के। और एक उम्दा दिखने वाली आपकी मंगल रेखा बड़ी स्पष्ट दिखी हमें, और एक ज़बरदस्त रूप से दिखने वाली आपके स्क्वायर जो कि बृहस्पति पर है। तो ये तो इनकी पॉजिटिविटी थी। तो इनके हाथ पर ना मेजर लाइंस जो है ना, मेजर लाइंस मुख्य रेखाएँ, जैसे भाग्य रेखा है, सूर्य रेखा है, बुध रेखा है, तो ये मुझे पतली नजर आ रही है। तो इससे बढ़िया पॉजिटिविटी क्या हो सकती है? डेफिनेटली इसका फल आपकी ज़िंदगी पर ज़्यादा आता है। आज ये इंडिया को छोड़ के विदेश में जाके कमा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं भाग्य रेखा में बल था तभी तो कमा रहे हैं, नहीं तो कुछ व्यक्ति जो झोला छाप होंगे वो क्या बोलेंगे आपको, अरे आपकी रेखा मोटी नहीं है, आपकी रेखा विजिबल नहीं है, आपको अच्छा फल नहीं मिलेगा। हाँ, ऐसे भी लोग मेरे पास आए हैं जो मुझसे ये कहते हैं गुरुजी देखो तो मेरी हाथ पर तो रेखा दिखती ही नहीं है, बड़ी गौर से देखने के बाद दिखती है, बड़ी पतली सी नजर आती है, किसी ने कह दिया कि आप तो पैसा ही नहीं कमा पाओगे, और अब वो बातें उनके मन में बैठ गई। तो देखो ऐसी ऐसी बातें मत करो, अगर नहीं ज्ञान है तो मत बोला करो। मैं तो यही आपसे आग्रह करता हूँ, उन सभी एस्ट्रोलॉजर्स या फिर palmist से यही आग्रह करना चाहूँगा कि मिसगाइड मत करिए, नहीं आए तो मत बोलिए, सीधी बात है। जितना आए उतना ही बोलो, लोग श्रद्धा से आपको देके ही जाएंगे, आपसे कुछ लेंगे नहीं। इसलिए फालतू की बातें डराओ मत, फालतू की बातें मत करो। और आप लोग से भी एक रिक्वेस्ट है कि डेफिनेटली आप इन लोगों के पास जाएं, अगर आपको ऐसा फील हो कि ये कुछ ऑकवर्ड बात कर रहा है या फिर डरा रहा है तो उसको मत सुनिए। दूसरी चीज़ मैं आपसे एक और रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इस वीडियो को थोड़ा समझिए और इसको जितना हो सके फैलाइए, क्योंकि ये रेखा ना प्राय लोगों के हथेली पर होती है, लेकिन वही है ना कि समझ की बात है, तो समझ जैसे आपका डेवलप करेगा वैसे वैसे ज़िंदगी पर आगे बढ़ोगे। तो ये तो थी पहली पॉजिटिविटी। दूसरी एक बढ़िया शुक्र है, मंगल अच्छा है, बृहस्पति ठीक है, मतलब सारे प्लान लगभग लगभग ठीक कंडीशंस में है। तो ये राजयोग कारक हथेली को दर्शाती तो है, ज़िंदगी बड़ी अच्छी रहती है, लाइफ को लेके विशेष कोई शिकायत नहीं होता, गिले शिकवे ज़्यादा नहीं होते। हाँ, थोड़ी बहुत कमाई को लेकर गिले शिकवे तो अरबपति लोगों के भी जहन में होता है ना। अब अंबानी साहब के भी कुछ गिले शिकवे होंगे अपनी कमाई को लेके, या फिर और भी बड़े बड़े लोग हैं जिनको होंगे, जिनको और चाहिए और चाहिए और चाहिए और बड़ा करना है, मतलब वो गिले शिकवे कभी ख़त्म नहीं होते, लेकिन फिर भी एक कंफर्टेबल इनकम रहती है। अभी हम विचार करेंगे इनके लाइफ लाइन पर। तो ये जो इनकी लाइफ लाइन है, ये एक मेजर लाइफ लाइन मुझे दिख रही है, मेजर मतलब टूटी हुई दिख रही है हमें, ये देखो ऐसे करके। तो इसका अर्थ क्या हो सकता है, इसका अर्थ क्या हो सकता है? देखिए मैं आपको डराऊंगा तो नहीं, मैं किसी को भी नहीं डराता हूँ, डराने की तो कोई बात ही नहीं है। ठीक है, राहु रेखा हाथ पर है, जीवन रेखा टूटी है, क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा परेशानी आएगी ना, लेकिन ठीक से समझने के बाद कुछ भी नहीं आएगी। तो ये डराना नहीं है और डराना किसी को चाहिए भी नहीं। तो ये जो जीवन रेखा है ना, ये थोड़ी अलग थलग मुझे दिख रही है। तो ये डेफिनेटली मैं लोगों का हाथ देखता हूँ तो मुझे इतना समझ तो जरूर आता है कि नेगेटिव तो नहीं है।
लेकिन यहाँ पर से हम इसको सेवेंटी परसेंट ही बोल सकते हैं। थर्टी परसेंट एक क्वेश्चन मार्क लगा रह जाएगा। ये क्वेश्चन मार्क कब खत्म होगा? ये थर्टी परसेंट मैं कब श्योर होऊँगा? जब मैं आपकी कुंडली देखूँगा। तो यहाँ पर से कंपल्सन तो हो जाता है कुंडली दिखाने के लिए, बाकी आपकी इच्छा है, एक कंपलसरी तो हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर से ना इस पार्टिकुलरली एजेस में या फिर और भी आगे कुछ समय में इसके आसपास के चार पाँच साल में हम चीज़ों को कवर करते हैं बहुत अच्छे तरीके से। कहीं कोई बड़ी बीमारी तो नहीं, कहीं कोई मेजर नेगेटिविटी तो नहीं, उसको कवर करके हम इसको पूर्णता आपको कहते हैं पूरा स्पष्ट। तो यहाँ पर से ना हम सत्तर परसेंट भी नहीं कहना चाहेंगे, बस इतना बताएंगे डरिए मत, ये नेगेटिव नहीं होता, ये प्रगति के ही योग है। ये मैंने बहुत हाथ देखा है, मुझे ये दिखा है, लेकिन श्योरिटी अगर आपको चाहिए, ठीक है, एकदम आश्वस्त, एक बार आश्वासन चाहिए आपको, तो फिर एक बार कुंडली का आप एनालिसिस जरूर कराओ, अच्छा रहेगा। इससे क्या होगा ना, और स्पष्ट हो जाएगा। नहीं तो अगर ये पॉजिटिव हुआ ना तो गजब की चेंज आएगी ज़िंदगी पर। खुदा ना करे ये नेगेटिव हो, अगर हल्की नेगेटिव होती है तो वो भी एक परेशानी का विषय है, लेकिन बहुत हाथ देखा है तो ये मैं थोड़ा सा कॉन्फिडेंस से तो कह ही सकता हूँ, लेकिन फिर भी एक बार ये देख के स्पष्ट हो जाएगा। तो ये चीज़ आपने समझ लिया, तो ये इनकी पहले चीज़ थी। अब नेगेटिविटी में और भी चीज़ें हैं, जैसे कि इनकी मस्तिष्क रेखा पर डेफिनेटली एक यवा आकृति है। ये यवा आकृति दर्शाती है कि ऐसे जातक को दबाव होता है, ऐसे जातक दबाव में रहते हैं एक पार्टिकुलरली एज तक। अगर उस एज का हम परिचय करा लें तो ये एज तो आपका शुरू हो रहा है भाई साहब, एक नेगेटिव इंडिकेशंस आ गया, और ये आपकी तकरीबन चौ पैंतीस छत्तीस के आसपास है, और आपका पैंतीस साल से कि यव शुरू हो रहा है, ये तो प्रॉब्लम है। तो इसको भगवान से बनाइए कि ये पॉजिटिव ही हो, और इसके लिए तो मैं थोड़ा वेरीफाई करूंगा बस। तो ये पैंतीस से लेके आपकी तकरीबन चालीस साल तक थोड़ी नेगेटिविटी तो है, मतलब एक यवा आकृति है जो आपको परेशान कर सकती है। हालांकि इस केस में जब भी मैं जी, जीवन रेखा मैंने देखा है तो मैंने बड़ा अच्छा तरीके से वेरीफाई किया है, ठीक है, कि इस केस में तो नेगेटिव नहीं होता है। लेकिन अब बात करते हैं हम, मान लिया जाए कि ninety percent, ninety, ninety five percent, ninety nine percent case में ये नेगेटिव नहीं होता हो, लेकिन फिर भी एक परसेंट केस में तो होता होगा, एक परसेंट केस में तो कुछ भी हो सकता है। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि जब ऐसी कोई अवस्था दिखे ना तो एक बार वेरीफाई करा लो, उससे ज़्यादा कुछ नहीं करना। मैंने सैकड़ों हाथ देखा है ऐसा, डेफिनेटली सैकड़ों हाथ ऐसा देखा है, उस संदर्भ में तो बिल्कुल आपको नहीं डरा रहा। लेकिन ये जो आपके मस्तिष्क रेखा पर दबाव है ना, ये क्यों है? हालांकि इससे इसका कोई ताल्लुकात नहीं है, लेकिन ये क्यों है, ये आपको एक समस्या का विषय बता रहा है। तो चलिए इसका भी उपाय आपको दिया जाएगा, निश्चिंत रहिए आप। तो ये चीज़ आपने समझ लिया। अभी हम चलते हैं आगे, एक नेगेटिविटी, दूसरी आपकी देखो तो हार्ट लाइन पे बड़ी भावुकता, ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा भावुक होते हैं, मतलब इमोशंस हद से ज़्यादा, और इतने ज़्यादा इमोशनल ना कि मैं क्या ही बताऊं। भावुकता इतनी ज़्यादा, किसी भी चीज़ को करने की जल्दीबाजी इतनी ज़्यादा ना कि जातक जल्दीबाजी में बहुत कुछ करना चाहते हैं, और थोड़े भावुक भी रहते हैं, जल्दी ट्रस्ट कर लेते हैं चीज़ों पर। जल्दी ट्रस्ट करने की आपको आवश्यकता नहीं है, थोड़ा सा सोच समझ के करो। पारिवारिक संदर्भ में थोड़ी बहुत परेशानी, थोड़ी इमोशनल दबाव को ही दर्शाती तो है।
तो ये चीज़ आपने समझ लिया। तो ये इनके नेगेटिविटी थी। अब ये प्रश्न इनके रह गए थे कि आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी। और भी छोटी बड़ी नेगेटिविटी है, उसको हम समय के साथ साथ डील कर लेंगे। तो अभी इनके आगे की ज़िंदगी को लेके जो इनके क्वेश्चंस थे उसको हम दूर करने का प्रयास करेंगे। देखिए, अगर मैं बचपन से देखूँ तो कुछ प्रगति के योग तो थे, कुछ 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 प्रगति होती है आपकी तकरीबन बीसवें साल तक, लेकिन कुछ दबाव के भी योग थे, कुछ आपके जालीनुमा आकृति थे, तो कुछ कुछ पारिवारिक दबाव रहा, स्ट्रगल ज़िंदगी पर रहा। इसका अर्थ ये हुआ इंडिपेंडेंट बहुत जल्दी हो गए, तकरीबन आपके इक्कीसवें साल, इक्कीस साल के आसपास। एक आपकी बाईस साल में तरक्की थी, कुछ कमाई स्टार्ट हुई होगी। बाईस के बाद जीवन रेखा थोड़ी स्मूथ चली, हल्की हल्की कमाई चली। अट्ठाईसवें साल में मेजर चेंज था, तो विदेशी उसी समय गए थे। अट्ठाईस साल के बाद एक आपकी तकरीबन मान के चलो ये फिर बत्तीस साल में बड़ी, इकतीस साल में अपॉर्चुनिटी थी, फिर तकरीबन एक बत्तीस साल में अपॉर्चुनिटी थी। बत्तीस के बाद ना ये चौंतीस से छत्तीस के बीच में अगर ये पॉजिटिव है, मुझे लग रहा है पॉजिटिव होगा, तो गजब की तरक्की आपकी आ जाएगी छत्तीस वर्ष की आयु में। लेकिन कितनी गजब, क्योंकि ये यवा आकृति है तो थोड़ा प्रॉब्लम तो करेगा, थोड़ा प्रेशर तो लाएगा, लेकिन फिर भी अगर ये पॉजिटिव हुआ तो डेफिनेटली तरक्की आएगी और मोस्ट प्रोबेबली पॉजिटिव होने के चांसेस हैं, मोस्ट प्रोबेबली। लेकिन फिर भी एक बार वो प्रक्रिया है वेरीफाई का, वो मैं कर लूंगा, डोंट वरी। तो ये छत्तीस के आसपास थी। छत्तीस के बाद की ज़िंदगी आपके देखो चालीस वर्ष में एक तरक्की के योग बने हैं, बयालीसवें वर्ष में है, फिर तकरीबन एक आपकी पैंतालीसवें वर्ष में है, फिर तकरीबन एक आपके अड़तालीसवें वर्ष में, फिर एक पचास में, बावन में, मतलब गजब की तरक्की है। बावन के बाद एक चौवन साल में बड़ी तरक्की आपकी ज़िंदगी पर, चौवन के बाद ज़िंदगी बड़ी स्मूथ है। चौवन के बाद देखो यहाँ पर से तकरीबन साठ में एक यात्रा, साठ के बाद लाइफ अच्छी है, एक तकरीबन पैंसठ में, फिर एक आपकी अड़सठ में, अड़सठ के बाद भी लाइफ लाइन बड़ी अच्छी, आयु दीर्घायु है। आयु को लेकर तो विशेष कोई दिक्कत मुझे नहीं दिख रहा। कुछ एक राहु रेखा थी नॉर्मल, बाकी तो राहु रेखा थी भी नहीं। मंगल रेखा है तो उसको कार्य तो कर रही है, प्रोटेक्टिव रेखाओं के रूप से कार्य कर रही है। तो अगर इसको हम नेगेटिव यहाँ पर से, इसलिए हम नेगेटिव चीज़ का चर्चा नहीं कर रहे हैं, क्योंकि क्यों करें जब मुझे लग नहीं रहा तो नहीं करूँगा मैं, इसलिए मैं इसके नेगेटिव फल के विषय में कोई चर्चा नहीं कर रहा हूँ। बाद बाकी मंगल रेखा वगैरह है तो ये कहीं ना कहीं जातक को बहुत ज़्यादा ही एनर्जी प्रदान करती है। अब देखो मेरा उद्देश्य इसलिए है इसको वेरीफाई करना, क्योंकि जब हमारे पास ऑप्शन है किसी भी चीज़ को हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ बताने का, तो हमें वो चीज़ करना चाहिए। इसीलिए मैं थोड़ा आपको कर रहा हूँ, इसलिए लाइटली इसको मत लेना आप। तो ये चीज़ आपने समझ लिया, तो ये चीज़ मुझे बारीकी से समझ में आ गया। अभी इनके जीवन रेखा का विश्लेषण हो गया, अभी इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे सीखे समझे। स्क्वायरिस पाम है, ऐसे व्यक्ति मध्यम एज के बाद सफलता को पाते हैं, डेफिनेटली सफलता को पाते हैं। सारे ही प्लैनेट्स लगभग लगभग स्ट्रेंथ में है, राज्यों कारक हथेली है, राजाओं के समान ज़िंदगी को बिताते हैं। तकरीबन इनके पैंसठ परसेंट राजयोग कारक हथेली मतलब ज़िंदगी बड़ी कंफर्टेबल रहती है, इसमें तो कहीं कोई संदेह नहीं है। गुलाबी है ही, धन को अट्रैक्ट करती है, जो भी पैसे की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से आपके पास आ ही जाता है। एक ज़बरदस्त थंब है, एक ज़बरदस्त व्यक्तित्व का परिचय कराता है, इच्छा शक्ति बड़ी अच्छी है। अंदर से कभी कभार हल्की फुल्की कमजोरी का योग मुझे दिख रहे थे। यवा करती है, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है डेफिनेटली मिल जाता है। डिजायर्स बड़े अच्छे हैं, महात्माकांक्षी व्यक्ति हैं आप, बहुत कुछ करने की इच्छा तमन्ना है और बहुत कुछ करते भी हैं ऐसे लोग। एक ज़बरदस्त इच्छा शक्ति, एक ज़बरदस्त तर्क शक्ति, थंब इतना ज़्यादा स्ट्रांग है ना कि मैं क्या बोलूँ। ऐसे व्यक्ति एक शानदार व्यक्तित्व के होते हैं, शानदार पर्सनैलिटी होती है, झुकने वाली पर्सनैलिटी नहीं होती और बहुत कुछ ज़िंदगी पर करना चाहते हैं। किसी के अंडर जल्दी तो कार्य नहीं करना चाहते, परिस्थितिवश ही कार्य करते हैं, अदरवाइज तो अपना ही ये लोग करना चाहते हैं। तो बेहतरीन सा थंब। बाकी देखो समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी, जातक बहुत समझदार मानसिकता के हैं, समझदारी से अपनी ज़िंदगी को जीते हैं। स्ट्रांग लाइन से इंसान दिल के बड़े अच्छे हैं, दिल में किसी के लिए कोई छः पाँच नहीं है, लोगों के विषय में अच्छा ही सोचते हैं, अच्छा ही सोचते रहोगे आप। ये तो बड़ी कंफर्म चीज़ मुझे दिख रही है, बड़ी कंफर्म है। कुछ थोड़े बहुत इंट्रोवर्ट के योग है, व्यक्ति थोड़े इंट्रोवर्ट तो है, मतलब सबसे घुलना मिलना आपको पसंद नहीं है। ये टेंड कर रही है, धार्मिक आस्था अच्छी है, सैटर्न फिंगर लंबी है, काफ़ी मेहनती है। सूर्य फिंगर लंबी है, काफ़ी ज़्यादा हिम्मती है आप। बुद्ध फिंगर लंबी है, काफ़ी अच्छी वाकपटुता है। कम्युनिकेशन स्किल आपका बहुत ज़बरदस्त है, चीज़ों को समझने की, समझाने की जो आपकी क्षमता है ना, ये बड़ी ही प्रभावित की हमें। बाकी देखो स्ट्रांग लाइन से तो अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छी समझदारी का परिचय करा रही है। अच्छी क्रिएटिव पर्सन है आप, अच्छी तरीके से ज़िंदगी को जीते हैं और ज़िंदगी को सही तरीके से ही जीना चाहिए। ज़िंदगी में क्या फ्लक्चुएशंस, क्या मुसीबतें, तो ये जब भी आएंगे ना तब आपको बहुत खराबी करेगी, तो इसलिए ज़िंदगी को एकदम समझदारी से जियो तो बढ़िया रहेगा। बाकी चलिए आगे हम देखते हैं इनके प्लैनेट्स पर अब। तो ये रहे बृहस्पति। बृहस्पति में थोड़ा डाउट तो था, ये थोड़ी बहुत वैवाहिक जीवन में दिक्कत, और हाँ वैवाहिक जीवन को लेकर इनके प्रश्न थे, तो अभी इसको हम समझाते हैं। देखिए एक योग तो आपके बने थे थोड़े अर्लियर एज में, तकरीबन बत्तीस तैंतीस वर्ष की आयु में एक योग तो मुझे दिखे थे, और एक अगर बत्तीस तैंतीस में नहीं होता तो फिर एक आपकी छत्तीस साल के आसपास होगी। और ये बृहस्पति भी थोड़ी प्रभावित है, जहां पर से ये छत्तीस तो लेके ही चला जाएगा आपको। और शुक्र वैसे बढ़िया है आपका, तो वैवाहिक जीवन अच्छा ही रहेगा एक बार शुरू होने के बाद, लेकिन उसमें थोड़ी सी परेशानी आएगी, इसके लिए आपको थोड़ा सा उपाय उपाय करना पड़ेगा जिससे शादी आपकी जल्दी हो जाए। हालांकि उसके बाद तो विशेष दिक्कत नहीं होगी। तो छत्तीस का मान के चलो आप शादी की उम्र, और उसके बाद ज़िंदगी अच्छी रहेगी। हालांकि अभी पूर्ण रूपेण वैवाहिक ज़िंदगी को लेकर टिप्पणी नहीं किया जाएगा, क्योंकि वो उस समय की बात होती है, आपकी वाइफ का भी देखा जाता है फिर, या होने वाली वाइफ का देखा जाता है, फिर ही कोई टिप्पणी की जाती है। अदरवाइज ऐसे अकेले में क्या करूं, ऐसे इतना ही बता सकता हूं। शुक्र बढ़िया है, पत्नी पक्ष से धन लाभ होगा, कमाई वाइफ मिलेगी, चंद्रमा अच्छा, जिंदगी ठीक ही रहेगी, नो डाउट।
अभी चलिए आपके प्लानेट्स पर विचार करें तो बृहस्पति, तो यहाँ पर से आपकी लाइन से कुछ धोखे के योग को दर्शाती है। बाकी परोपकारी लाइन्स बड़ा अच्छा है, व्यक्ति परोपकारी तो है, बृहस्पति अच्छा है, तीस वर्ष के बाद की जिंदगी अच्छी ही रहती है। कुछ एक स्क्वायर है जो कहीं ना कहीं इसके नेगेटिविटी को दूर कर रहा है, बत्तीस वर्ष के बाद की जिंदगी को अच्छा बता रहा है। परोपकारी नेचर है, सेवा भी नेचर है आप में। फिर देखिए स्ट्रांग आपकी मस्तिष्क रेखा कब से है आपकी तकरीबन, ये जो है ना तीन चार साल का डिफरेंस, उनचालीस में साठ तक का बड़ा खतरनाक, उसके पहले की मस्तिष्क रेखा अच्छी ही थी। बाकी ट्रायंगल्स तो है, कुछ नेगेटिविटी दूर करे, लेकिन फिर भी इसका उपाय कर लो। ये थोड़े से इमोशनल टच को दर्शा रही व्यक्ति काफी भावुक होते हैं, लेकिन कुछ ट्रायंगल्स हैं, ये भी नेगेटिविटी को दूर कर रही है। पैसा पैसा जहन में जो चलता तो है, पैसा तो कमाने की इच्छा तो है आपको, ये तो आप जरूर कमाओगे, नो डाउट। बैलेंस अच्छा है, दिल दिमाग के बड़े तंदुरुस्त है, इसमें भी कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। फिर यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति गजब के मेहनती है। स्ट्रांग भाग्य रेखा जिंदगी के लास्ट तक तो भाग्य का पूरा साथ, भाग्य के धनी है। और ये वाली कुछ आपके डिस्ट्रैक्शन है, थोड़े मूड स्विंग के प्रॉब्लम्स होती है, मूड स्विंग थोड़ा हो सकता है आपका। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छी है, बेसिक नॉलेज बड़ा जबरदस्त होता है, चीज़ों को समझने समझाने की क्षमता बड़ी अच्छी है आप में। एक से ज़्यादा सूर्य रेखा आपके तली पर अवस्थित, तो बेहतरीन सूर्य रेखा है। ज़िंदगी बड़ी कंफर्टेबल कंपेरेटिव से बीत जाती है और बड़े एक्यूरेट होते हैं अपने कार्य क्षेत्र को लेकर, और बहुत ज़्यादा ही टैलेंटेड होते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। सन मरकरी अच्छी बुद्धि विवेक से कार्य करते, स्ट्रांग लाइन से जंगल में रोके पैसे कमा के आ जाओगे। तो डिस्ट्रैक्शंस के योग तो है, व्यक्ति थोड़ा फ्लक्चुएट तो करते हैं, थोड़ा सोचते तो हैं, ज़्यादा दिमाग में बातें चलती तो ये तो मुझे दिख रहा है। बाकी सन मरकरी आपका अच्छा है, बुद्धि विवेक से तो कार्य करेंगे ही आप, ज़िंदगी पर तो आगे बढ़ेंगे ही आप। बाकी देखो दोनों मंगल आपका क्या जबरदस्त है, एकदम जबरदस्त, तो काफ़ी एनर्जेटिक है, अपने ज़िंदगी को एनर्जी से जीते हैं, अपने ज़िंदगी पर बहुत बड़ा कार्य करते हैं। और ये कुछ आपकी दबाव ली हुई आकृति है, और यहाँ पर से कुछ आपके इमोशनल टच का परिचय करा रही है। ज़्यादातर काफ़ी भावुक होते हैं, काफ़ी भावुक। फिर देखिए ये तो मैंने बताया ही, ये तो मुझे दिख रहा था हार्ट लाइन पर। बाकी मंगल अच्छा है तो इंसान काफ़ी पराक्रमी है, नो डाउट। फिर देखिए चंद्रमा भी इनकी मुझे बढ़िया ही दिख रही, मैं दिखा देता हूँ। फिर ये रहा इनका चंद्रमा, जबरदस्त चंद्रमा है, पैसे के फ्लो बनी रहेगी। विदेशी धरती से धन लाभ के योग तो थे ही, डेफिनेटली वो होंगे। और आगे भी देखो स्ट्रांग आपकी लाइन से ये विदेशी धरती धन लाभ को दर्शा भी रहे हैं कि दोबारा तो फिर आकस्मिक धन लाभ को दर्शा रहा है। अभी मैं शुक्र को दिखाऊं तो जबरदस्त शुक्र है, शादी के बाद डेफिनेटली भाग्योदय होती है। मनी मैनेजमेंट में काफ़ी प्रबल है, पैसा जिंदगी पर तो आते ही हैं। कुछ पारिवारिक स्ट्रेस रहे हैं प्रारंभिक समय, बाकी लग्जरी के प्रॉपर सुख आपके हथेली पर अवस्थित है। तो ये प्रॉपर लग्जरियस जिंदगी को दर्शाती है, प्रॉपर लग्जरी के सुख को दर्शाती है, इसमें तो कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। फिर चलिए आगे हम चलते हैं यहाँ पर से। तो यहाँ पर से मुझे मरकरी लाइन दिख रही है बड़ी अच्छी, एक से ज़्यादा है, कुछ मनी ट्रायंगल ग्रे ट्रायंगल भी है। तो ये धन लाभ तो ज़िंदगी पर करा ही रही है, डेफिनेटली करा रही है। ये देखो बेहतरीन सा है। फिर देखो स्ट्रांग आपकी ये एक लाइन बड़ी अच्छी मुझे दिखी, जो कि प्रोग्रेस लाइन को लेकर ये भाग्य रेखा बड़ी अच्छी दिखी, चंद्रमा सही है तो भाग्य का प्रॉपर साथ तो मिल ही रहा है, इसमें भी कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। तो प्रॉपर बागे के साथ को ये दर्शा तो रही है एकदम डेफिनेटली। और आगे भी छत्तीस के बाद भी बड़ी कमाल है। छत्तीस के बाद ज़िंदगी पर मेजर चेंज रहेंगे आपके। छत्तीस के बाद मेजर अचीवमेंट भी आपकी ज़िंदगी पर रहेंगे, ज़िंदगी के लास्ट थोड़े इरिटेट होते इरिटेट कम हुई है। बाकी मल्टीपल प्रॉपर्टी का योग भी आपके हथेली पर अवस्थित, सूर्य रेखा अच्छी है और इसी को तो दर्शा ही रही है। और ये भी आपकी मरकरी, ये मरकरी लाइन है जो कि आपके चंद्रमा पर जा रही है, जो विदेशी दर से धन लाभ और ये सब भी कुछ यात्रा जो परस्पर आपकी ज़िंदगी पर बनी रहेगी, उसको तो दर्शा ही रही थी। तो ये तो चीज़ें अच्छी हैं, पैसा ज़िंदगी पर आएंगे, बुध रेखा बड़ी अच्छी है, नो डाउट। फिर देखो मंगल बड़ा अच्छा है, पराक्रमी तो है, नॉर्मल टेंशन के योग बहुत ज़्यादा है भी नहीं, और ज़बरदस्त आपकी मंगल रेखा ज़िंदगी पर ये सफलताओं को दर्शाती है, इसमें भी कहीं कोई संदेह नहीं है। आयु को बढ़ाती, इसमें भी कहीं कोई संदेह नहीं है। मंगल अच्छा है, वैसे पराक्रमी व्यक्ति है, पराक्रम से अपनी ज़िंदगी को जीते हैं और बहुत कुछ ज़िंदगी पर आप हासिल करते हैं। तो ये था इनके का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पसंद में तरीका दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।